दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से Diploma Holders पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे की तरफ से डिप्लोमा और बी बी टेक वालों के लिए वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर आपकी अलग-अलग पोस्टों पर वैकेंसी है, आपकी डायरेक्ट भर्ती रहेगी, कोई भी एग्ज़ाम नहीं होगा और ना तो यहाँ पर कोई आपकी एग्जामिनेशन फीस लगेगी। बाकी की जानकारी हम आगे की वीडियो में डिस्कस करेंगे। उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि रेगुलर फॉर्म में आपको जॉब्स अपडेट मिलते रहें। इसके साथ ही आप टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। नोटिस आपका ब्रेथवेट एंड कंपनी लिमिटेड की तरफ से निकाला गया है। ये संस्था आपकी मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे में आती है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का इंटरप्राइजेज है। फिलहाल यहाँ पर आपकी अलग-अलग पोस्टों पर वैकेंसी रहने वाली है। इन सभी पोस्टों में अप्लाई करने के लिए आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। पहली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है टेक्नीशियन के लिए। टोटल यहाँ पर आपकी 10 पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी। अगर आपने आईटीआई किया है रिलेवेंट ट्रेड में और मिनिमम आपके पास 10 ईयर का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है मेंटेनेंस असिस्टेंट के लिए। टोटल यहाँ पर आपकी एक पोस्ट पर वैकेंसी रहेगी। अगर आपने डिप्लोमा किया है मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, आपके पास 3 साल का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है एग्जीक्यूटिव बिजनेस के लिए। सैलरी यहाँ पर आपको ई वन ग्रेड की मिल जाएगी। टोटल यहाँ पर आपकी एक पोस्ट पर वैकेंसी है। अगर आपने बी बी टेक किया है इंजीनियरिंग की किसी भी ब्रांच में, मिनिमम आपके पास 6 ईयर का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। लास्ट वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर पोस्ट पर। क्वालिफिकेशन में आपको बताया है, अगर आपने बी बी टेक किया है Civil, मैकेनिकल या फिर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में, मिनिमम आपके पास 25 ईयर का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। चीफ एग्जीक्यूटिव के अलावा यहाँ पर आपकी जिन भी पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी, इन सभी पोस्टों में अप्लाई करने के लिए मिनिमम एज आपकी 18 साल होनी चाहिए और मैक्सिमम एज यहाँ पर आपकी 30 साल रहने वाली है। और अब हम बात कर लेते हैं आपके पे लेवल के बारे में। तो आईटीआई वालों को सैलरी यहाँ पर छब्बीस हज़ार पाँच सौ पचासी रुपये प्रति मंथ मिलने वाली है। डिप्लोमा मैकेनिकल इंजीनियर्स को सैलरी यहाँ पर लगभग इकतीस हज़ार रुपये प्रति मंथ मिलने वाली है और बी बी टेक वालों को सैलरी यहाँ पर लगभग सत्तावन हज़ार चार सौ अस्सी रुपये प्रति मंथ मिलने वाली है। बात करें आपके अप्लाई प्रोसेस के बारे में, तो अप्लाई प्रोसेस यहाँ पर आपका ऑफलाइन रहने वाला है। आपको ये वाला एप्लीकेशन फॉर्म लेना है। इस एप्लीकेशन फॉर्म को आपको बहुत अच्छी तरीके से फिलअप करना है। इसके साथ में आपके जितने भी ज़रूरी डॉक्यूमेंट हैं उन सबको आपको सेल्फ टेस्ट करना है और भेज देना है इनके ऑफिशियल एड्रेस पर।
ये सभी डॉक्यूमेंट आपके 15 फरवरी तक इनके ऑफिशियल एड्रेस पर पहुंच जाने चाहिए। तो जिन भी दोस्तों ने हमारे बी बी टेक या फिर डिप्लोमा किया है इन ब्रांचों में और आपने काम किया है किसी भी पीएसयू या फिर गवर्नमेंट सेक्टर में, आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, शुक्रिया।